और यह जो लोग है, इडी का कराप्षिन इस हद तक है, यह सब लोग इडी के वसूल एजन्ट बन गए हैं, और मैं यह बहुत दावे के साथ कहता हूँ, अब आवर एक मैं आपको बहुत इंट्रेस्टिंग और मज़े की बात बताने जाए, इडी वाले सुनो, और हिम्मा च कर लिजे, कितनी भी फ्रेम कर लिजे, I will fight, मैं इडी वाले से पुर्षता हूँ, जितेंद्र चंद्रलाई नवलानी कौन है, नाम लेख लिजे, जितेंद्र चंद्रलाई नवलानी के नाम सुनकर, मुंबई और दिल्ली के इडियो आपिस का सास बंद हो गया होगा, उनको फसीने छुटे है, चार मैने से मुंबई के जो बिल्डर से बड़े-बड़े, उनसे वसुली चल रही है, इडी के नाम पर, मुंबई के सक्तर बिल्डर, प्रतिष्टित बिल्डर, उनसे इडी के नाम पर जो वसुली हो रही है, उसको इडी को भी पता है, तुँ जादी कह रहे हैं, उनको प किसके लोग है सब डेटा मेरे पास है और मैं सब से पहले प्रधान मंत्री मोधी जी को इस बारे में जैस्टे व्यंखिया जी को लिखा है मैं म्यमि शागी को लिखूंगा बाद में जानकारी यहिं जग से आपको दुँगा जुतेंद्र नवुलानी, फरित शमा, रोमी और फिरोष शमा, ये चार किसके एजंट है, मुंबोई के साथ बिल्डोर उनसे लोगों ने लगबक तिन सो करोड रुपे दमा किये है, कहा हो गया उसका मंदिल अंडरी, मैं आपको बता दूंगा जल्दी, उसमें कितने इडी के अफसर शाम कहा बैठते है, कहा खाते है, कहा पिते है और क्या आयाशी करते है, ये मैं देश को बताऊंगा, चाहे आप मुझे गोली मारो, आप मुझे जेल में डालो, आप कुछ भी करे, मैं आपसे डरने वाला नहीं हूँ, आप करिये, आप कुछो करना है करिये, अब ये जो बात मैंने आपसे कई है ये आप बात समझ लीजिए महाराष्ट्रा को बदनाम करना के एक बहुत बड़ा साजिस है महाराष्ट्र, बंगाल और जहरकन ये तीन राजों की सरकारी गिरानी की साजिस चल रही है और EDA और CBI का हत्यार बना रहे है हमारे जैसे लोग जो पारिटी के लिए आपने जान देने को तयार है हमारे जैसे लोग हम सब को तकलिफ देंगे धमकाएंगे, डराएंगे लेकिर भाई आपने हमारा DNA अब तक देखा नहीं है क्या है अईसी कोई जेल बनी नहीं है कि मुझे दो साल के दो साल तक जेल में रखे हमने बहुत देखा है जिंदगी आए अरे बच्चों को धमकाते हैं लोग इड़ी वाले छोटे-छोटे बच्चों को धमकाते हैं अईशी साल के बढ़े को पकड़कर लेके गए अलिबाग से एटी येर्स ओर हाट पेशेंट है और रहा था कि मुझे आप याद नहीं है भाई इतने साल का एक ट्राइंजेक्शन है मुझे तो ऐसे याद होगा दो चार लाग का ट्राइंजेक्शन है तु यहाँ ही मरेगा तु तु घर में नहीं जाएगा इस प्रकार से एडी के अधिकरे ने उसको धमकाया अमिशा मुझी जिसे मेरा ये निवेदन है का यही आपकी देमोकरसी है आप इमर्जंसी के बारे में बड़े-बड़े भाशन देते हो अक्रोश करते हो और यह इस तो ना कि जिस दिन है मेरे विए अधिश के उपड़ मेरे दोष्टों के उपड़े उरही थी और इनोसड़िन लगों को पकड़ लेकर जा यह ठीक नहीं है। अगर आपकी मुझे दुश्मनी है तो आप मुझे एरश करिये। मैं तयार हूँ, आप मुझे टॉर्चर किजिए, लेकिन आप मेरे नजदी की, मेरे दोस्त, मेरे रिलेटिवस, मेरे बच्चे, आप उनको को टॉर्चर कर रहे हूँ, आपकी एजन्स, मैंने कहा उनको, और भी मैंने लोगों से बारे, यह शिव सना भवन है, बलासफ थाकरी जिसे हमने हमेशा करणा ली है, यह महाराष्ट्र है, छत्रपति शिवाजी का महाराष्ट्र है, मैं इतना ही कहूंगा, अब करिये कुछ भी हम जुकेंगे नहीं, और 2024 में भी देश में परिवर्तन होगा कभे दराने वाले धंकाने वाले कहां होगे इतना मैं कहूंगा जो मुझे बात कही नहीं थी मैंने कही दी है मुझे लगता है no question answers ये काफी है और और ये बात अब तक ये कहानी पुरी नहीं हुई है ये ट्रेलर है आने वाले समय में कुछ वीडियो कुछ प्लिप्स और डॉकुमेंट लेकर मैं सामने आ जाओंगा मैं देखता हूं कुन क्या करता है आप दिल्ली में कुछ लोग गया दिल्ली में जाओ ये तो जो बैडन के पाथ जाओ मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है मैं शिवसेनिक हूं मेरी जिंदगी संगर्ष में गई है लडाए में गई है बाला सैफ ठाकर जी का मुझे हमेशा अशिरुआद मिले हम सबको हम हरने वाले नहीं है जाई हिन जाई महारास्ट अजने एक हाई अवर हालो देविंद्र फर्वन अजीद का आवर एक फ्रेंट मैन है इसका नाम मोहित कंबोज मोहित कंबोज फर्वनिस साब का आजका लोग बहुत ब्लू एड़ बॉआ है ऐसे मुझे का मैं तो पहिचान्ता नहीं वो फर्वनिस साब को डुबाने वाला है यह जो मैं देख रहा हूं मैं थोड़ा सा बाकी है यह जो पत्राचाल वाला इसको निकाला है यह पत्राचाल की जमिन खरेदने वाला मोहित कंबोज है सबसे बड़ा गोटाला और उसमें भी सब्सक्राइब को डुबाने वाला वहां का करवशन का पैसा यह पत्राचाल में लगा है और मोहित कंबोज का वहां एक लगजर कंस्ट्रक्शन प्रोजेट बन रहा है पत्राचाल पी और हम पर उंगली दिखा रहे हैं दूसरी बात है कि अवर एक है उसके बारे में मैं और बता दूंगा कागत कहा गया हो और एक कागत था उसका हाँ राकेश वाधवान तो मैंने नाम लिया था राकेश वाधवान उसके पास से यह मोहित कंबोज के केबिजी गुर्प ने वन लैक सिस्टिफाइग थाउजन एक स्के स्क्रोड मिट की जगा मैं चाली सेकर शेत्र में से फोर फाइफाइब सेवन वन फाइब स्क्रोड मिटर इसकी किम्मत है बारा हजार करोड मोहित कंबोज ने खरीद लिया कितने में खरीद लिया है सो करोड भी सिर्फ ऐसे किसका पैसा है और लोग बोलते हैं यह हमारे फरोनिस साबका ब्लू आइट बॉइट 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 है यह कंबोज बायो फार्मिंग प्राइबेट लिमिटेड के बीजी लूजर्स नैफ्स मीडिया सोलूशन्स पी एम रियालिटी काल भेरो उसमें किसका पैसा कहां से आया है खरुणी सार सिर्फ आपको ही मालूम है जानवाद